थाना परभारी के गाड़ी से जुसको का करमचारी हुआ घायल लोगो निक्या जमकर हंगामा बिस्टुपूर थाना छेतर के नर्भेराम स्कूल के पास सोमवार को सिद्गोडा थाना परभारी रंजीत कुमार के कार की टकर से जुसको का सफाय कर्मी घायल हो गया इसके बाद लोगों ने थाना परभारी रंजीत कुमार को घे लिया और उनके साथ धक्का मुकी भी की बताते हैं कि थाना परभारी वर्दी में नहीं थे इस वज़ा से लोगों ने उन्हें नहीं पहचाना हलाकि थाना परभारी बार बार बोल रहें थे कि वो सिदगोडा थाने के परभारी हैं लेकिन कोई उनको सुनने के लिए तयार नहीं था घटना की सूचना मिलने पर बिस्टू पूर्थाना पुलिस पहुची और तब हंगामा शान्त कराए गया वही दूसी तरफ घायल सफाय कर्मी को इलाज के लिए टीएमेच भिजवाय गया था बाद में घायल युवक को इलाज के लिए राची रिम्स रेफर कर दिया गया घायल युवक डोबो का रहने वाला बताया जा रहा है लोगों का आरोप है कि कार तेज रफ़तार में थी और कार चला रहे हैं थाना परभारी मुबाइल पर बात कर रहें थे इसी की चलते ये हादसा हुआ है बताते हैं कि जुसको का सफाय कर्मी सफाय कर रहा था तब ही ये हादसा हुआ इस घटना पर सवाल उठने लगे हैं क्या पुलिस दूसरों को ही नियमों पर चलना सिखाएगी और खुद नियमों पर अमल नहीं करेगी कहा जा रहा है कि अगर थाना प्रभारी तेज रफतार कार नहीं चलाते और मोबाईल पर बात नहीं कर रही होते तो शायद ये घटना नहीं घटती मंगला हाथ मांगो में एक ऐसा दुकान जहां मिलता है फ्रेश ब्रैंड़ेट कपड़े के साथ सा फैक्टरी माइनर रिजेक्शन ब्रैंड़ेट कपड़े वो भी एक दम वाजिब दामों में जी हां मांगो जवाहन नगर रोड नमबर 14 मंगला हाथ में आपको मिलेंगे लड़के लड़कियों और बच्चों के लिए सभी प्रकार के कपड़े वो भी सिर्फ 30 रुपए 50 रुपए 99 रुपए 150 रुपए एवं 200 रुपए के उपर के वाजिब दामों तो एक बार ज़रूर पधारे जवाहन नगर रोड नमबर 14 मंगला हाथ में खरीदारी करिए ब्रैंडेड माइनर रिजेक्शन और ब्रैंडेड फ्रेश कपड़े एक दम कम और वाजी प्रीम तोपर आप ज्यादा जानकारी के लिए दिये गए नमबर पर संपत कर सकते हैं प्रीम में खरीदाड में आप जानकारी बैना पटराइए नमबर पराज देसरेक्शन प्रीम तोपि को बस्ति अजिन देसरेक्शन नगर में जा ऐने जानकारी करींगे touchdown